Nia imagination dot com में आपका स्वागत है। आज मैं आपको सिखा रही हूँ कि Chudi pant कैसे बनाते हैं। इसका मेज़रमेंट लेना मैंने आपको पिछली वीडियो में सिखा दिया है कि किसी भी ladies pant से मेज़रमेंट कैसे लेते हैं, नापते कैसे हैं, ठीक है। चाहे वो ladies pant स्ट्रेचेबल हो जैसे कि ये रेडीमेड होती है, या फिर कॉटन की हो, या जो नॉर्मली stitch करवाते हैं हम टेलर से या घर पे stitch होती है, ठीक है। तो उससे मेज़रमेंट कैसे लेते हैं ये आप प्रीवियस वीडियो में देख सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है। अगर आपने अभी तक Subscribe नहीं किया तो सबसे पहले please Subscribe कीजिए और वीडियो अच्छी लगेगी तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। देखिए अब हमारे पास ये मेज़रमेंट्स हैं। इसके लिए फ्रंट पैनल का आगे का हिस्से का मेज़रमेंट है तेरह इंच, यानी कि हिप लाइन तेरह इंच। ये क्या है, हिप डिवाइडेड बाय चार, ठीक है। हिप को चार से भाग करके ये मेज़रमेंट सारे हैं, चार से भाग करके, ठीक है। तेरह इंच है, घुटना है सात इंच, बॉटम है पाँच इंच, बैक पैनल के यानी कि इसका जो पिछला पैनल होता है pant के, किसी भी ladies pant का उसका पीछे का हिस्सा ज़्यादा होता है आगे से, ठीक है। तो हिप अगर सिर्फ हिप में हम दो इंच एक्स्ट्रा ऐड करते हैं बैक पैनल में, ठीक है। तो हिप अगर तेरह है तो पीछे का क्या होगा, दो ऐड करके पंद्रह होगा। नी बाकी सब में एक एक इंच एक्स्ट्रा होता है। घुटने में आठ इंच, बॉटम की जो मोरी है वो छः इंच, एक इंच ऐड किया हमने सब में। फुल लेंथ उतनी रहती है जितनी आगे की होती है। देखो मेरे को अगर टोटल मेरी वैसे नॉर्मली लेंथ है थर्टी सेवन इंच, तो इसमें जितनी चूड़ी डालनी है, जितनी लंबी करनी है, आप उतनी ऐड कर सकते हो, ठीक है। तो मैंने चार इंच की चूड़ी डालनी है तो मैंने फोर्टी वन ले ली। बेल्ट लेनी है, हमने चेक कर ली थी कि बेल्ट टोटल घेरा कितना आ रहा है pant का, फोर्टी वन इंच आ रहा है। इलास्टिक हमने देख ली कि चौदह इंच की चाहिए। टॉप से क्रॉचेट, ये स्टैंडर्ड मेजरमेंट है, ये हमेशा यही फॉलो होगा, स्टैंडर्ड है ये तेरह इंच का। और पीछे का जो क्रॉचेट होता है वो होता है एक इंच एक्स्ट्रा आगे वाले से, चौदह इंच, आसन बोलते हैं इसको। तो अब हम सीखते हैं कि इसको कपड़े पे कैसे करें। ये देखो फुल लेंथ जितनी है आपकी उसमें हम Chudi pant बना रहे हैं, इसका मतलब नीचे चुन्नटें भी आएंगी, तो जितनी लंबाई हो सकती है आप उतनी ले लो, ठीक है। मेरे को चार इंच एक्स्ट्रा चाहिए तो मैंने फोर्टी वन इंच लंबाई ले ली। और देखो इसके अंदर हमने क्या करना है, जो नीचे का बॉटम होगा उसकी टर्निंग भी करनी है। तो हम नीचे के बॉटम टर्निंग के लिए दो इंच और एक्स्ट्रा लेंगे, टू इंच और एक्स्ट्रा लेंगे। ये देखो उसके ऊपर ये वाली बेल्ट भी लगेगी, इसकी चौड़ाई होगी एक इंच या डेढ़ इंच। पैनल का आगे का तेरह इंच है टोटल, तो हमारा हम कितना लेंगे बेल्ट का हटा के तेरह इंच में से जितना ये बेल्ट है उतनी माइनस कर लेंगे, ठीक है। एक इंच माइनस कर लिया तो बारह इंच का आसन आ गया। देखो Chudi pant के लिए हमें कितनी लंबाई चाहिए, टोटल चाहिए इकतालीस इंच चूड़ियाँ मिला के, ठीक है, इकतालीस इंच चाहिए। इसमें से हम एक इंच की माइनस कर लेते हैं कि ऊपर की बेल्ट है, एक इंच की बेल्ट को हमने माइनस कर दिया तो कितनी आई, चालीस, ठीक है। अब इसके बाद हमें जो मार्जिन्स चाहिए वो कौन कौन से चाहिए, मार्जिन्स चाहिए एक तो ऊपर का टॉप मार्जिन, ठीक है, ऊपर हमें आधा इंच चाहिए होगा जो कि सिलाई में जाएगा, प्लस नीचे का बॉटम मार्जिन, यानी कि बॉटम मार्जिन कितना चाहिए हमें, डेढ़ इंच से दो इंच ले सकते हैं हम, ठीक है। तो यानी कि चालीस इंच में हमें कितना ऐड करना होगा लंबाई, forty two and half हो जाएगी हमारी टोटल लंबाई। कितनी चाहिए हमें कपड़े की, क्लोथ चाहिए हमें, कपड़ा चाहिए इतना लेंथ वाइज लंबाई में हमें टोटल क्लोथ चाहिए एक साइड के लिए फोर्टी टू पॉइंट फाइव यानी कि साढ़े बतालीस इंच लेंथ वाइज, ठीक है। ये दो पैनल चाहिए इसके भी, तो हमें फोर्टी टू एंड हाफ एक बार नाप के फोल्ड कर लिया तो ये दो है मेरे length wise forty two and half की। और ये चौड़ाई में मैंने कितना लिया, जितना फ्रंट पैनल का हिप बनता था तेरह इंच, ठीक है। ऊपर से पहले मैंने छोड़ा आधा इंच का मार्जिन, आधा इंच का मार्जिन, और चौड़ाई में मैंने ले लिया तेरह इंच। तेरह इंच लेने के बाद मैंने एक इंच एक्स्ट्रा किसके लिए, सिलाई के लिए, ठीक है, तो चौदह इंच ले लिया, एक इंच एक्स्ट्रा लोगे, सिलाई भी करनी है साइड की टर्निंग्स के लिए, चौदह इंच ले लिया हमने। अब इस आधे इंच को छोड़ने के बाद हमें चाहिए टोटल क्रोचेट यानी कि आसन चाहिए, वो कितना होगा आसन, टॉप टू क्रोचेट तेरह इंच है, लेकिन एक इंच के ऊपर बेल्ट भी आएगी, तो तेरह माइनस वन बारह इंच, बारह इंच पे मैंने निशान लगा दिया, ये देखिए बारह इंच पे पूरा निशान लगा दिया, ठीक है। अब ये जो चौड़ाई है चौदह इंच, इसकी हर जगह से हमें मिडल पॉइंट निकालने हैं, सेंटर पॉइंट, सेंटर पॉइंट निकाल के पूरा लास्ट तक मैंने इसका ये सेंटर पॉइंट पे निशान लगा दिया, ठीक है। अब हम इस सेंटर पॉइंट के अकॉर्डिंग सारे मेजरमेंट करेंगे। अब देखो नी किधर है, नी यानी कि इसका टॉप से लेकर घुटने का पार्ट, नी, नी मेरे केस में आ रही है चौबीस इंच, ऊपर से लेकर नी चौबीस इंच आ रही है, मैंने चौबीस इंच पे ऐसे निशान लगा दिया। लेकिन नी मुझे चाहिए कितनी, फ्रंट पैनल की चाहिए नी सात इंच, सेवन इंच, ठीक है। तो सेवन को टू से डिवाइड करेंगे तो आएगा three point five, three point five इस साइड, थ्री पॉइंट फाइव इस साइड, इन टोटल मेरी नी आ गई कितनी, सात इंच, ठीक है। ये मिडल पॉइंट से सारे मार्क कर रहे हैं, इधर से इधर, इधर से इधर, तो ये मेरा मेजरमेंट है knee divided by four, total knee है डिवाइडेड बाय फोर। और ये हमने ध्यान रहे नी डिवाइडेड बाय टू का मेजरमेंट है सारा।
इसके बाद अब हम आते हैं बॉटम की तरफ। बॉटम में हमें टोटल बॉटम है पाँच इंच, पाँच को हम दो से डिवाइड करेंगे तो आएगा ढाई इंच, तो ढाई इधर और ढाई इधर, पाँच इंच हो गया। ये हमारा बॉटम का निशान बन गया। इसको इसके साथ मिला रही हूँ, इसको इसके साथ मिला रही हूँ। ये हमारी Chudi pant का मेजरमेंट है। नीचे आ जाएगी कुछ चूड़ियाँ, चुन्नटें। इसको इस कॉर्नर पे मिला रही हूँ, इसको इस कॉर्नर पे मिला रही हूँ, ठीक है। अभी और चेंजेस करेंगे इसमें। देखो ये तो हुआ रेडी मेजरमेंट, इसमें हमें आधा इंच क्या चाहिए, मार्जिन भी चाहिए सिलाई के लिए, तो आधा इंच इस साइड पे सिलाई का मार्जिन रख लेंगे, आधा इंच इस साइड पे सिलाई का मार्जिन रख लेंगे। और अब हम आते हैं क्रोचेट वाले पार्ट पे। ये था हिप लाइन। ऊपर से हम एक इंच अंदर की तरफ रख लेंगे, इसको सीधा मेजर करेंगे और इसको बाहर की तरफ जोड़ देंगे। ये देखिए, ये ये मैंने क्या किया, ऊपर से ये मेरे को ये चौदह इंच तो हमने जो निशान लगाया था ये था हिप का। ऊपर ये जो कमर है ना, ये कमर यहाँ पे मेरे को हिप से एक इंच कम करना होगा, तो मेरे को ये वाला नहीं चाहिए, मुझे सिर्फ ये वाला चाहिए। तो मैंने यहाँ पे ऐसे किया, यहाँ पे सी शेप दे दी। कौन सी शेप दे दी? सी शेप, आसन की जो शेप होती है वो दे दी। पूरे की cutting कर लेते हैं। ये देखो, ये फ्रंट पैनल है सिर्फ, और ये दो है पैनल, आगे के दो टांगे होती हैं तो फ्रंट पैनल के दो हैं। ये मैंने cutting कर दी, ठीक है। अब इसको नीचे तक ले जाऊंगी। देखो टोटल रिक्वायर्ड क्लोथ इस टाइप की Chudi pant में कितना चाहिए, जितना भी लेंथ है इसका डबल, ठीक है, इसका डबल यानी कि पचासी इंच लेंथ वाइज कपड़ा चाहिए, और अर्ज जितना भी है उसमें ये बन जाएगा, ठीक है। टोटल क्लोथ हमें इतना चाहिए। और इस फ्रंट पैनल के दोनों साइड पे हम लिख लेंगे कि ये फ्रंट पैनल है, आगे का पैनल है, और पैनल की गलत साइड है तो हम गलत साइड पे ही मार्किंग करते हैं। लिख दिया ये फ्रंट पैनल है, ये फ्रंट पैनल है आगे पीछे। अब हम बैक पैनल कैसे काटेंगे, इसी कपड़े की जो एक्स्ट्रा बचा है ये वाला कपड़ा, इसी पे हम बैक के लिए रख लेंगे इसको ऐसे। पहले हमने इसको cutting की थी ऐसे, अब इसको दूसरी साइड पे रखेंगे तो हम ज़्यादा कपड़ा बचा सकते हैं। ये मैंने पीछे के पैनल के लिए फ्रंट पैनल इसके ऊपर रख लिया और यहाँ से थोड़ा जगह एक्स्ट्रा छोड़ी।
देखो यहाँ पे आसन है, यहाँ पे आसन है, तो यहाँ पे मैंने एक्स्ट्रा छोड़ा थोड़ा, क्योंकि पीछे का आसन थोड़ा बड़ा होता है, यहाँ पे पीछे का हिप लाइन बड़ी होती है। बैक पैनल की cutting के लिए ध्यान से देखो, ये तो है मेरा फ्रंट पैनल, ठीक है। जो पीछे का पैनल होता है तो इसमें मैंने एक इंच एक्स्ट्रा लिया है, जितना भी फ्रंट है उससे एक इंच एक्स्ट्रा लेते हैं पीछे, ठीक है। अब मैंने इस पे पहले तो ऐसे ही मार्किंग कर दूंगी जैसे हमारी की हुई है। हमने यहाँ पर एक इंच एक्स्ट्रा लिया है पीछे बैक पैनल पे, ये पिछले का हिस्सा है, बैक पैनल है। एक इंच से डेढ़ इंच एक्स्ट्रा ले सकते हो, अगर आपके हिप ज़्यादा है तो ऊपर डेढ़ इंच एक्स्ट्रा ले सकते हो। तो ऐसे लेकर आप इसको आगे की तरफ गिरा दोगे। हर साइड पे आपको टू एंड हाफ यानी कि ढाई इंच एक्स्ट्रा लेना है ऊपर से लेकर हिप लाइन तक। ये हिप लाइन है हमारी टू पॉइंट फाइव इंच यानी कि ढाई इंच एक्स्ट्रा लेंगे यहाँ से लेकर ये क्रॉचेट जहाँ पे ख़त्म हो रहा है, आसन ख़त्म हो रहा है वहाँ तक, ठीक है। तो इसकी हर जगह, ये जो नीचे वाली साइड है इसकी हर जगह हम कितना कितना एक्स्ट्रा लेंगे, एक इंच एक्स्ट्रा लेंगे। और इस एक इंच एक्स्ट्रा को ऊपर ले जाते हुए इस क्रॉचेट पार्ट के साथ जहाँ पे हमने ढाई इंच नापा था वहाँ तक मार्क कर देंगे, ठीक है। ये समझ में आ गया हमें। तो ऐसे ही हमने पूरा मेजरमेंट ले लिया और ये हमारा Chudi pant का मेजरमेंट रेडी है। और ध्यान रहे Chudi pant में और नॉर्मल pant में लेडीज़ की फ़र्क कितना है, ये है कि इसकी लंबाई ज़्यादा होती है। आप जितनी चूड़ी डालना चाहते हो आप उतनी ज़्यादा लंबाई इसकी कर दो, ठीक है। अब हम इसको कट कर लेंगे। यहाँ पे हम काट रहे हैं, ये है आसन यानी कि क्रोचेट। अब देखो हमें इसका आसन सिलना है, ठीक है। तो आसन सिलने के लिए ये फ्रंट पैनल है, ये दो फ्रंट पैनल एक दूसरे के साथ हमने रख दिए एक दूसरे के ऊपर, इनकी सही साइड एक दूसरे की तरफ है और ये है गलत साइड। ऐसे ही ये बैक पैनल है, पीछे का पैनल, बैक पैनल, और इसके भी आसन के लिए हमने एक दूसरे के साथ रख दिया ये दोनों बैक पैनल, ठीक है। अब इसको सिलना कैसे है, देखो फ्रंट पैनल्स को एक दूसरे के ऊपर रख के हमें सिलाई मशीन पर जाना है। और स्टार्ट कहाँ से करते हैं जब सिलाई मशीन पर जाते हैं, ये देखो ये जो क्रॉचेट पार्ट है इसका आसन का हिस्सा गोल वाला, इसके ऊपर आधा इंच का मार्जिन छोड़ते हुए पूरा हमने लास्ट तक सिल देना है, ठीक है। यहाँ से स्टार्ट करना है आसन से, इसको भी यहाँ से स्टार्ट करना है आसन से, और सिलाई मशीन पर जाना है यहाँ से आधा इंच का मार्जिन छोड़ते हुए पूरा इसको एंड तक सिल देना है दोनों को। दोनों बैक पैनल के आसन को एक साथ सिलना है, दोनों फ्रंट पैनल के आसन को एक साथ सिलना है, ठीक है। मैंने सिल लिया है तो उसके बाद ये ऐसा लग रहा है, ठीक है, ऐसा लग रहा है, ठीक है।
अब देखो ये है पीछे का बैक पैनल और ये है फ्रंट पैनल, ठीक है। इन दोनों की सही साइड एक दूसरे की तरफ हम रख देंगे, यानी कि ये है गलत साइड बाहर की तरफ। ऐसे हमने दोनों की सही साइड एक दूसरे की तरफ रख दी। और ये आसन वाली जगह पे जहाँ पे हमने stitch किया है, यहाँ पे हम एक पिन लगा देंगे कि हमने यहाँ पर सिलना है, ठीक है। और इस पूरे को इसके दूसरी साइड पे चले जाएंगे। यहाँ पे मैंने पिन लगा दी, यहाँ पे भी मैंने पिन लगा दी, यह पूरा लास्ट तक ज्वाइन। और अब इसकी लेग्स की जो ये बीच वाली साइड है क्रॉचेट आसन की तरफ, उसको हम आधा इंच का मार्जिन छोड़कर पूरा सिलाई मशीन पर जाएंगे। यहाँ से स्टार्ट होंगे और पूरा सिल देंगे। ये देखो बीच में पिन लगाने से हमें पता चल जाएगा कि हाँ हमें यहीं पे सिलना है, ठीक है। आधा इंच का मार्जिन छोड़ते हुए इसको पूरा सिल दीजिए। देखो ये यहाँ से सारा stitch करने के बाद उसके बाद हमें यहाँ पर साइड stitch करनी है, ठीक है। और हमें इस साइड पे इसके लगानी है जिप। साइड stitch करने से पहले, ये जैसे दोनों पैर हैं इनके साइड stitch करने से पहले अगर आप चाहो तो इसकी बॉटम टर्निंग भी कर सकते हो। बॉटम टर्निंग कैसे करते हैं, जितना भी मार्जिन आपने एक्स्ट्रा रखा है बॉटम टर्निंग के लिए, जैसे कि आपने अगर दो इंच का मार्जिन रखा है तो देखो आधा इंच इसको ऐसे फोल्ड करेंगे और फिर वन एंड हाफ इंच, डेढ़ इंच और फोल्ड कर लेंगे, ठीक है। और यहाँ पर हम सिलाई लगा देंगे बॉटम टर्निंग की और उसके बाद हम इसकी साइड्स को stitch कर देंगे। और ये वाला पार्ट जो है देखो फ्रंट पैनल हमेशा थोड़ा कम होता है, इसको हम ऐसे ले जाएंगे, यहाँ से स्टार्ट हो जाएंगे, आधा इंच का मार्जिन छोड़ते हुए पूरा लास्ट तक इसको फ्रंट पैनल के साइड को बैक पैनल की साइड के साथ, प्लाजो के Chudi pant के बैक पैनल के साइड के साथ आधा इंच का मार्जिन छोड़ते हुए stitch कर लेंगे। यहाँ से साइड से stitch कर लिया। अब यहाँ पे हम मेजर करेंगे प्लीट्स, हमें टक्स लगाने हैं प्लीट्स। तो ये है फ्रंट पैनल, ये है आगे का पैनल, फ्रंट पैनल, ठीक है। तो इसमें हम ये जो सिलाई है बीच में आसन की, यहाँ से फोर इंच नापेंगे, मार्क कर देंगे फोर इंच पे, ठीक है। यहाँ से दूसरी साइड पे मार्क कर देंगे फोर इंच पे, ठीक है। और इसको मार्क करने के बाद लंबाई में लेंथ वाइज हम नापेंगे ऑलमोस्ट फाइव इंच और सीधी लाइन खींच देंगे। फाइव टू सिक्स इंच आप लंबी प्लीट रख सकते हो, ठीक है, ज़्यादा फिटिंग के लिए। ये हम फिटिंग के लिए बनाते हैं लंबी प्लीट। यहाँ से हमने चार इंच नापा था, यहाँ से भी एक और बार चार इंच नापेंगे, फोर इंच नापेंगे। अगर आपकी कमर ज़्यादा पतली है तो थ्री थ्री इंच नाप लो, तीन तीन इंच नाप लो। ऊपर से फिर छः इंच तक हम सीधी लाइन खींच लेंगे। यहाँ पर भी चार इंच नाप के छः इंच तक सीधी लाइन खींच लेंगे, ठीक है। ये है हमारा सिक्स इंच तक सीधी लाइन। अब यहाँ पे हमें लगाने हैं फ्रंट पैनल के लिए टक्स। टक्स कैसे लगाते हैं, ये जो हमने मार्क किया है ऊपर, इसके दोनों साइड पे हाफ हाफ इंच, आधा आधा इंच नाप लेंगे और निशान लगा लेंगे, ठीक है। आधा आधा इंच निशान लगा लिया। अब इन लाइंस को तिरछा जोड़ेंगे लास्ट तक ऐसे, तो इसको बोलते हैं टक्स। ऐसे ही वहां पे भी कर लेंगे। अब इनको सिलते कैसे हैं, देखो एक को ऐसे पकड़ेंगे, ये बीच वाला कॉर्नर है, ये बीच वाला निशान है, वहां से इस लास्ट निशान तक ऐसे पकड़ते हैं, ठीक है। जैसे मैं आपको हर बार सिखाती हूँ टक्स कैसे लगाते हैं, यहाँ से स्टार्ट होंगे, सिलाई मशीन पर जाएंगे और तिरछा यहाँ तक stitch कर लेंगे और फिर यहाँ से एक बार और वापस चले जाएंगे, तो ये पक्के हो जाएंगे टक्स। ऐसे ही ये वाला भी पकड़ेंगे और यहाँ से stitch किया और फिर वापस आ गए, तो ऐसे ही ये चारों टक्स लगा लीजिए। देखो ये है मेरा फ्रंट पैनल, ठीक है। इस पे मेरे को जिप लगानी है इसके साइड पे। अब ये जो फ्रंट पैनल है, फ्रंट पैनल की साइड से यहाँ पे मेरे को जिप लगानी है। इसका मतलब जब हम क्लोथ पहनते हैं तो हमारे लेफ्ट हैंड साइड पे जिप आती है, ठीक है। तो ये जिप मेरे को इस साइड पे लगानी है, ये फ्रंट पैनल है तो इसके ये लेफ्ट हैंड साइड पे लगानी है, ठीक है। अब देखो उसके लिए आपको एक एक्स्ट्रा क्लोथ भी चाहिए होगा। टोटल चौड़ाई में ये कपड़ा चाहिए है आपको चार इंच चौड़ाई में, ठीक है। इसको मैंने ऐसे फोल्ड कर लिया। फोल्ड करने के बाद ये देखो ये जिप है इतनी लंबी, ठीक है। इससे थोड़ा सा, ये जितनी लंबी जिप है उतना आप ये कपड़ा ले लोगे, उससे थोड़ा सा एक्स्ट्रा रख लोगे, ऑलमोस्ट आधे इंच एक्स्ट्रा रख लेंगे, ठीक है। और हमें यहाँ से इसको ऐसे शेप देनी है, ठीक है, इस टाइप की शेप देनी है, ध्यान से देखिए ऐसे। इस क्लोथ को इस शेप में कट करने के बाद, ठीक है, इसको ऐसे शेप में कट कर लिया। अब हम इसके ऊपर जिप रखेंगे। ये जिप की सही साइड है जहाँ से ये खुलती है, ये देखो ये जिप यहाँ से खुलती है, ये जिप की सही साइड है। इसको हम इस क्लोथ के तरफ रखेंगे, ठीक है। वन इंच नाप लिया ऐसे, ठीक है। और यहाँ से मैं स्लांट लाइन खींच देती हूँ, टेढ़ी, ठीक है, टेढ़ी लाइन खींच ली मैंने। अब इसके ऊपर ये जिप की सीधी साइड है, इसके ऊपर ऐसे रखी, ये देखो ऐसे, ठीक है। इस जिप को इस पे टेढ़ा लगाना है, सीधा नहीं लगाना। यहाँ से स्टार्ट हो जाएंगे, इसका मतलब कि हम इसको थोड़ा सा खोलना पड़ेगा जब हम सिलाई मशीन पर जाएंगे stitch करने के लिए। ऐसे खोल लिया और इसकी ये वाली साइड इसके ऊपर ऐसे रखी है। इस पे हम पहले पिंस लगा देते हैं।
ठीक है। अगर ये इनविजिबल जिप है, कंसीलर है, तो ये इसको ऐसे खोलें तो ये खुल जाती है। ये देखो ध्यान से, इसको हम ऐसे खोलते हैं तो ये खुल जाती है। इसको खोलने से ये इजीली stitch हो जाती है। अब हम सिलाई मशीन पे जाएंगे, यहाँ से स्टार्ट हो जाएंगे। ध्यान से मेरे ये वाले नेल्स को देखो, यहाँ से स्टार्ट हो जाएंगे और ऐसे इसको stitch कर देंगे ऐसे, ठीक है। इसको थोड़ा सा साथ साथ खोलते हुए ऐसे इसको stitch कर देंगे लास्ट तक। जब हम यहाँ पर पहुँचेंगे तो आगे नहीं stitch कर पाएंगे, इसको हम खोल इसको हम बंद कर देंगे जिप को, ऐसे बंद कर दिया। इसको लास्ट तक ऐसे कॉर्नर तक लास्ट तक stitch कर देंगे सिलाई मशीन पे। अब हमें चाहिए ये pant, इसके साइड पे यहाँ पर जिप लगानी है और ये फ्रंट पैनल की गलत साइड है, इसके इस साइड पे जिप लगानी है। तो इसको फ्रंट पैनल के गलत साइड की तरफ इसको ऐसे फोल्ड करेंगे हाफ इंच और प्रेस से क्रीज बना लेंगे। ये ये pant की गलत साइड है और ये हमारे फ्लाई फ्लैप की गलत साइड है जिसके ऊपर ये जिप है, ठीक है। इस जिप को हम ऐसे खोलेंगे और इसके कॉर्नर से इसको stitch कर देंगे। कैसे करेंगे मैं बता रही हूँ। ये हमने ऐसे टर्न किया है, ठीक है। इसको मैंने ऐसे रखा इसके ऊपर और यहाँ पे पिन लगा दी, ठीक है। बिल्कुल ऐसे रख के पिन लगा दी। हमारे जिप का कपड़ा है और ये इसको हमने आधा इंच अंदर को फोल्ड किया है, ठीक है। इन दोनों को हम कॉर्नर्स पे, बिल्कुल कॉर्नर पे stitch कर देंगे। देखो सिलाई मशीन पे जाएंगे और बिल्कुल कॉर्नर पे यहाँ पे एक stitch कर देंगे लास्ट तक, जहाँ तक आप कर सकते हो, ठीक है। या फिर जहाँ तक ये कपड़ा है पूरा इसको लास्ट तक लास्ट पूरा इसको लास्ट तक stitch कर लेंगे। ये बैक पैनल है, बैक पैनल की ये गलत साइड है, इसको भी हम आधा इंच हाफ इंच अंदर को फोल्ड कर लेंगे गलत साइड पे, ठीक है। और फिर क्रीज बना लेंगे। ये देखो ये हमने एक क्रीज बनाई है, इसके ऊपर हम जिप की सही साइड रखेंगे इसकी तरफ, ठीक है। It means ये देखो एक जिप की गलत साइड मेरी तरफ है और ये बैक पैनल की गलत साइड भी मेरी तरफ है, ठीक है। ऐसे हमने ये जिप इसके ऊपर रखनी है पिछले पैनल के तरफ, बैक पैनल के तरफ ऐसे, ठीक है। कैसे रखा हमने, ये हमने इतना मोड़ा हुआ है, ठीक है, ऑलमोस्ट हाफ इंच तक। इसके बिल्कुल कॉर्नर पे रखेंगे हम ऐसे, ठीक है, बिल्कुल कॉर्नर पे ऐसे रखेंगे। और मैंने आपको बताया ये अगर आप कंसीलर जिप लेते हो तो इसको जब आप, ये देखो ये ऐसे है ना अभी, इसको जब आप ऐसे करते हो तो ये खुल जाती है। तो जब आप सिलाई मशीन पर जाकर सिलाई करोगे तो थोड़ा सा ऐसे खोलते हुए हर बार यहाँ पे सिलते जाइए, ठीक है। अब दोबारा से हम इसको लगा देते हैं।
यहाँ पे हमने पिन लगा दी, हमने जिप लगाई बिल्कुल कॉर्नर पे, ठीक है। अब हम सिलाई मशीन पर जाएंगे। यहाँ पर हमारी फ्रंट पैनल पे ऑलरेडी लग चुकी है। यहाँ पे हम इसके बिल्कुल कॉर्नर पे ऐसे लास्ट तक इसको stitch कर लेंगे जहाँ तक हो सकता है। जब आप यहाँ पे आओगे तो इसको थोड़ा सा बंद कर लेना और फिर आप इजीली नीचे लास्ट तक इसको stitch कर सकते हो। ये देखो अब ये जिप stitch हो गई है, ये बैक पैनल के साथ और ये फ्रंट पैनल के साथ। और फ्रंट पे हमने ये फ्लाई फ्लैप वाला बनाया था, ठीक है। तो इसको हम कैसे, ये देखो ये ऐसे बनाया था। तो अगर हम इस जिप को बंद करते हैं, ये देखो अगर ये जिप को बंद करते हैं हम यहाँ से, तो ये फ्लैप इसके ऊपर आ जाता है, ठीक है। बिल्कुल प्रोफेशनल की तरह ये फ्लैप इसके ऊपर आ जाता है। ये देखो गलत साइड से, फ्रंट पैनल के गलत साइड से ये फ्लैप ऐसे है, ठीक है, ऐसे है। अब हमें क्या करना है, इस फ्लैप को इसके साथ ही लगाना है जैसे प्रोफेशनली लगा होता है। इसको हम सही साइड पर ले आए, इसके ऊपर भी हम पिन लगा देते हैं कि ये जो हमारी जिप है ये यहाँ तक एंड हो रही है, तो यहाँ पर मार्किंग के लिए पिन लगा देते हैं कि यहाँ पर एंड हो रही है, ठीक है। यहाँ पे भी हम पिन लगा देते हैं कि अब देखो हमें ये जिप कितनी चाहिए, हम उस अकॉर्डिंग भी रख सकते हैं या फिर हमारी जिप अगर छोटी है तो हम उतनी ही रखेंगे जितनी है। अब हम सिलाई मशीन पर जाएंगे। यहाँ पे हमने मार्क लगा दिया, यहाँ पर जिप एंड हो रही है। इसके थोड़ा सा बाहर की तरफ ऐसे हम सीधा निशान लगा लेंगे, बिल्कुल सीधा निशान लगा लेंगे। लगा लिया और यहाँ तक हमें जिप चाहिए, यहाँ तक, ठीक है। हमने देख लिया हमें जिप कितनी चाहिए। फिर यहाँ पे थोड़ी राउंड शेप दे देते हैं। कैसे शेप दे देते हैं, राउंड वाली, ठीक है। अब सिलाई मशीन पर जाइए और यहाँ से सीधा stitch कीजिए ऐसे और यहाँ तक stitch कर लीजिए। यहाँ पे पक्का कर देना, उसके बाद दोबारा stitch कर लीजिएगा, ठीक है। याद रहे जिप हमें इस निशान से ऊपर ही चाहिए ताकि ये बंद हो पाए और खुल जाए। इसको बंद करते हैं तो इसके ऊपर ऐसे फ्लैप आ जाता है, ठीक है। अब हमें क्या करना है, जिप के बाद जितनी भी ओपनिंग है लास्ट तक उसको stitch करेंगे। कैसे करेंगे, ये देखो हम इसको ऐसे बंद करेंगे और इन दोनों क्लोथ्स को ऐसे एक दूसरे के साथ रखेंगे, ठीक है। और यहाँ तक हमारी जिप एंड हो रही है। ऐसे रख के हमने यहाँ पर पिन से इसको टक कर दिया कि हमारी जिप यहीं तक रहेगी, stitch करते वक्त बीच में नहीं आएगी, ठीक है।
दोनों क्लोथ्स को गलत साइड है ये कपड़ों की, ऐसे रखा, ये जैसे मैं Chudi pant बना रही हूँ। अब सिलाई मशीन पर जाएंगे, यहाँ तक हमारी जिप एंड हो रही है, यहाँ से कॉर्नर से स्टार्ट करेंगे। ध्यान से देखो, यहाँ कॉर्नर से अपनी stitching स्टार्ट करेंगे, आधा इंच का मार्जिन छोड़ते हुए आप इसको पूरे को आधा इंच का मार्जिन छोड़ते हुए धीरे धीरे से कॉर्नर पे आएंगे, पूरे को लास्ट तक stitch कर लेंगे ये वाली साइड। देखो अब साइड stitch करके और बॉटम टर्निंग करने के बाद सिर्फ एक चीज़ बची है, वो है बेल्ट लगानी। ठीक है, बेल्ट लगाने के लिए आप किसी भी एक कॉर्नर से स्टार्ट हो जाइए, जैसे कि यहाँ से पूरा हम नाप लेंगे। ठीक है, जैसे कि हमने यहाँ से स्टार्ट किया है, यहाँ से पूरा लास्ट तक इसको मेज़र कर लेंगे। ठीक है, यहाँ तक, यहाँ तक, यहाँ से स्टार्ट होके यहाँ तक मेज़र कर लेंगे। ये मेरे केस में यहाँ तक आ रहा है पचपन इंच, पचपन इंच, तो उससे हम दो इंच एक्स्ट्रा कपड़ा लेंगे। ये क्लोथ ले लिया बेल्ट के लिए। ये टोटल हमने कितना लिया, जितना भी आपका आ रहा है, जैसे मेरे केस में आ रहा था पचपन प्लस दो इंच, पचपन प्लस टू इंच ले लिया। और चौड़ाई में हमने कितना लिया, देखो मेरे को ये इलास्टिक लगानी है और बुकरम लगानी है एक इंच की, तो मैंने ये एक तो मैंने ये एक इंच की इलास्टिक ली है, इसलिए एक इंच की ही मैं बुकरम लगाऊंगी। और हम ये बुकरम इस रोल में से निकाल सकते हैं। अगर ये ज़्यादा चौड़ा है तो इसको आप वन इंच का बना लेंगे। ठीक है, अब ये इलास्टिक है, तो इसके लिए हमें ये जो चौड़ी है, मेरे को चाहिए थी चौड़ाई में एक इंच, ठीक है, लेकिन ऊपर और नीचे से टर्निंग भी चाहिए, इसलिए हम इसको total three and half inch चौड़ा क्लोथ लेंगे, थ्री पॉइंट फाइव इंच चौड़ा क्लोथ लेंगे। ठीक है, उसको क्योंकि ऐसे फोल्ड करके लास्ट में दोनों साइड से टर्न भी करना है। अब ये मैंने पूरा बेल्ट का कपड़ा निकाल लिया। अब इसके ऊपर मेरे को ये लगानी है बुकरम। बुकरम कितनी लेते हैं, फ्रंट पैनल का कॉर्नर से स्टार्ट होंगे, चेक करना यहाँ से, और पूरा लास्ट तक चेक कर लेंगे। ये मेरे केस में आ रहा है इक्कीस इंच, इक्कीस इंच, ठीक है, तो इक्कीस इंच की मैंने बुकरम ले ली। तो अगर ये बुकरम चिपकाने वाली है तो आप इसको चिपका सकते हो। यहाँ से हमने वन इंच का एक्स्ट्रा छोड़ना है क्लोथ, कितना छोड़ना है, एक इंच एक्स्ट्रा छोड़ दिया, और नीचे से हर जगह आधा इंच का मार्जिन छोड़ना है, हाफ इंच का। और फिर इसको हम प्रेस कर लेंगे।
हाफ इंच का मार्जिन छोड़ते हुए इस पूरी बुकरम को हम प्रेस कर लेंगे। देखो बुकरम को हमने चिपका लिया है। अब हमें चाहिए इलास्टिक। इलास्टिक कितनी लेंगे हम? देखो हमें अगर थर्टीन इंच की इलास्टिक चाहिए, जैसे हमने नापनी सीखी थी, तो हम एक इंच एक्स्ट्रा लेंगे क्योंकि साइड में आधा आधा इंच आएगा, ठीक है, stitch में आएगा। तो हम इसके बिल्कुल बाद, बुकरम के बाद यहाँ पर इलास्टिक को ऐसे लगा देंगे पिन से, ठीक है। और अब हम सिलाई मशीन पर जाएंगे और यहाँ पे इसको पक्का कर देंगे इलास्टिक को, ठीक है। ऐसे ही ये खिंच खिंच के इलास्टिक बिल्कुल लास्ट तक जाएगी और इस पूरे कपड़े में रिंकल्स आ जाएंगी। और ये इसका जो फ्लाई फ्लैप जिप लगाई थी ये है इस साइड पे, ठीक है। और ये है फ्रंट पैनल जिस पे हमने प्लीट्स लगाई हुई हैं, ठीक है। और इस साइड पे अब हम इसको लगाएंगे बेल्ट को। कैसे लगाएंगे? ये सही साइड है कपड़े की, ठीक है, और ये सही साइड इस बेल्ट की इसके ऊपर रखा है, यानी कि बुकरम वाली साइड हमारी तरफ है। और इसको कैसे लगाते हैं, यहाँ पे हमने वन इंच एक्स्ट्रा छोड़ा था, इसको हमने ऐसे अंदर की तरफ फोल्ड कर लिया, फोल्ड कर लिया। अब इसके बाद हमने इसको बिल्कुल इसके साथ रखा, ठीक है, कॉर्नर पे, जैसे ये फ्लाई फ्लैप यहाँ पर एंड हो रहा है, ठीक है, फ्रंट पैनल का यहाँ पे ऐसे रख दिया और यहाँ पे भी हमने पिन लगा दी, ठीक है। अब हम यहाँ पे हर जगह पे आधा इंच का मार्जिन छोड़ते हुए, या फिर हम ये कह सकते हैं बुकरम के बिल्कुल कॉर्नर पे लास्ट तक stitch कर लेंगे, यहाँ से फ्रंट पैनल के पास। देखो इसके बाद भी हम इतना ही मार्जिन छोड़ के इस क्लोथ को, बेल्ट वाले कपड़े को इसके साथ stitch कर लेंगे, अपने pant के साथ stitch कर लेंगे बिल्कुल लास्ट तक। अब देखो पूरा लास्ट तक मैंने इसको stitch कर लिया है। अब हम इस बेल्ट को फाइनल फिनिशिंग देंगे। कैसे देंगे, ये देखो हमने क्लोथ को अंदर की तरफ मोड़ लिया था, इसको हम ऐसे टर्न करेंगे। यहाँ पे बुकरम एंड हो रही है, यहाँ पे ऐसे खींच के टर्न कर लेंगे। यहाँ पे कपड़ा एक्स्ट्रा था, ऐसे रखा हमने, और जितना भी एक्स्ट्रा कपड़ा है अब ये वाला और इसका भी, इसको हम अंदर की साइड पे टर्न कर देंगे। इसको अंदर के साइड पे टर्न कर दिया और यहाँ से भी खींच के इसको ऐसे मोड़ दिया, ठीक है, ऐसे मोड़ दिया। इससे क्या होगा, बिल्कुल परफेक्ट प्रोफेशनल फिनिशिंग आ जाएगी। ऐसे थोड़ा सा मोड़ दिया खींच के, यहाँ से ये ध्यान रहे, इसको ऐसे अंदर की तरफ मोड़ के ऐसे। आप यहाँ पे पिन भी लगा सकते हो कि ये हिले ना। यहाँ पे हमने पिन लगा दी। अब हम stitching कहाँ से स्टार्ट करेंगे, यहाँ से, यहाँ से सिलेंगे।
यहाँ से आप पक्का कर सकते हो। अब इसको ऐसे देखो, इसकी जो सुई है इसको अंदर की साइड पे रहने दो, फिर इसको कपड़े को टर्न करो। अब stitch करो इसको पूरा, ठीक है। सारा कपड़ा अंदर की तरफ डाल के ऊपर से ऐसे फोल्ड करके बिल्कुल फिनिशिंग से हम यहाँ पर stitch करते रहेंगे। जिधर तक बुकरम है वहां तक करते हैं पहले। अब देखो बुकरम यहाँ तक एंड हो गई है और अब हम हमारी अब हमारी इलास्टिक स्टार्ट हो गई है। देखो अब इलास्टिक स्टार्ट हो गई है। यहाँ पे कैसे stitch करते हैं, देखो इलास्टिक को अंदर की तरफ रखेंगे, फिर कपड़ा सारा अंदर डाल देंगे, इस क्लोथ को ऊपर के साइड पर लेकर आएंगे। और ध्यान रहे अब मैं जब stitch कर रही हूँ तो इलास्टिक के ऊपर stitch नहीं करना, जैसे इलास्टिक है इसके ऊपर stitch नहीं करना, इसके थोड़ा बाहर की तरफ ही stitch करना है ताकि इलास्टिक हमारे stitch में नहीं आए। ऐसे रख के इसकी तरफ बाहर की तरफ ही stitch करना है। कपड़े को अंदर डाला, यहाँ से ऐसे टर्न किया बाहर की तरफ और यहाँ बाहर stitch करेंगे हम। देखो हम जब भी लास्ट में पहुंचते हैं, यानी कि जब भी हमारी इलास्टिक ख़त्म होने लगती है, तो हम क्या करेंगे, इसको ऐसे खींच लेंगे इलास्टिक को बाहर की तरफ, ठीक है। इससे क्या होगा, दूसरी साइड पे रिंकल्स आते रहेंगे, चुन्नट आती रहेगी ऐसे, और इलास्टिक बाहर आती रहेगी, ठीक है। इलास्टिक को सिर्फ बाहर खींचेंगे ऐसे, और फिर हम दोबारा से अपना stitching कंटिन्यू करेंगे। इसको यहाँ पर रखा इलास्टिक को, एक्स्ट्रा कपड़ा को अंदर डाला, यहाँ से भी आधा इंच का फोल्ड लेकर ऐसे खींचा, और इलास्टिक के ऊपर stitch नहीं करना, बाहर की तरफ stitch करना है। ऐसे ही हम इलास्टिक को खींचते रहेंगे और लास्ट तक बेल्ट को stitch कर लेंगे बैक पैनल की। देखो अब हम लास्ट तक आ गए हैं और यहाँ पर इलास्टिक खत्म होने वाली है, ठीक है। तो इस इलास्टिक को यहाँ पे रख देंगे कॉर्नर पे, देखो बिल्कुल कॉर्नर पे रखेंगे, ठीक है। और इसको हम ये कपड़ा ज़्यादा एक्स्ट्रा है तो यहाँ पे कट कर लेंगे, सिर्फ वन इंच तक कपड़ा यहाँ पर छोड़ेंगे। उसको हम ऐसे फोल्ड करेंगे, याद रहे ये इलास्टिक आगे ना भागे, अभी हमें इलास्टिक यहीं पर चाहिए। तो इसके लिए आप यहाँ पर पिन भी लगा सकते हो। इसको हाफ इंच तक ऐसे फोल्ड कर लिया। ये देखो इलास्टिक को मैंने पकड़ा हुआ है, इस एक्स्ट्रा कपड़े को अंदर की तरफ मोड़ा ऐसे, ऐसे, ठीक है। और फिर ऐसे अंदर की तरफ पूरा मोड़ने के बाद हम यहाँ पर पिन लगा देते हैं इलास्टिक को, कि इलास्टिक हमारी भागेगी नहीं यहाँ से। पिन लगा दी। अब हम यहाँ पे stitch करेंगे और देखो यहाँ पर इलास्टिक है तो यहाँ पर अच्छे से इलास्टिक को तीन चार बार stitch कर देंगे। यहाँ पे स्क्वायर शेप में ऐसे stitch कर दिया हमने दो बार। ये देखिए यहाँ पर हमने ऐसे stitch किया था, फिर ऐसे गए, फिर ऐसे आए, फिर ऐसे आए, फिर एक बार ऐसे भी चले गए। ऐसे आप जैसे मर्जी आप पे दो बार stitch कर लेंगे, ठीक है। देखो हमारी इलास्टिक लग गई है। जब हम इसको ऐसे खींच के इक्वल करना चाहेंगे तो इसकी चुन्नटें बीच में आ गई हैं। यहाँ पर जिप बंद करके देखेंगे, ठीक है। हमारे Chudi pant अब रेडी है। अब इसके ऊपर यहाँ पर टक करने के लिए यहाँ पे हम बटन लगा के यहाँ पे आई बनाकर बटन भी लगा सकते हैं। ऐसे बटन लगा सकते हैं जैसे इस pant में लगा है, यहाँ पे बटन और यहाँ पे हम काज कर सकते हैं। या फिर मार्केट में ये आते हैं, ये जैसे हुक होती है नॉर्मली जेंट्स pant में लगी होती है और ये आई होती है इसकी। इसको कैसे लगाते हैं, इस जगह पे ये यहाँ से नोकीला होता है, इसको ऐसे लगा देंगे इलास्टिक वाली जगह पे, इसको अच्छे से अंदर डाल देंगे। यहाँ से बाहर आ गया ये, ठीक है। और ये जो है इसके अंदर ऐसे डालते हैं और फिर हम इसको प्लास से यहाँ से ठोक देंगे बाहर की तरफ, ठीक है, या सीजर से ठोक देंगे तो ये इसके ऊपर लग जाएगा। ऐसे ही हम ये जो दूसरा पार्ट है इसको यहाँ पर ऐसे सिल देंगे सुई धागे से। यहाँ पर छेद है जैसे बटन सिलते हैं, इसको यहाँ पे सिल के और ये इसके अंदर से ऐसे हुक लग जाएगी। फाइनली इसकी जब हम बॉटम टर्निंग करेंगे, ये देखो बॉटम टर्निंग करने के बाद अगर आपकी आपको इसकी चूड़ियाँ ज़्यादा चाहिए तो आप इसकी सिर्फ हाफ इंच की बॉटम टर्निंग कर लो, फिर बाकी इलास्टिक आप डाल सकते हो। देखो मैंने इलास्टिक लगाई है, इसके लिए आप दो इंच की इलास्टिक लोगे। यह है दो इंच की इलास्टिक नॉर्मल चार इंच की चूड़ी के लिए, ठीक है।
अगर आपको इसकी ज़्यादा चूड़ियाँ डालनी है, ज़्यादा एक्स्ट्रा क्लॉथ रखा है आपने, तो आप जितने भी एक्स्ट्रा क्लॉथ रखा है, जैसे मैंने चार इंच का एक्स्ट्रा क्लॉथ रखा था तो दो इंच की इलास्टिक ली, ठीक है। तो टोटल दो दो इंच की चार इलास्टिक्स चाहिए। तो देखो ऐसे बॉटम टर्निंग करने के बाद, ऐसे बॉटम टर्निंग करने के बाद हमने यहाँ पे इलास्टिक रखनी है। ऐसे यहाँ पर एक दो बार stitch कर देना है। इलास्टिक को खींचते हुए एक stitch लगाना है पूरा, फिर लास्ट में भी पक्का कर देना है, ठीक है। तो ऐसे इलास्टिक लग जाएगी और इसमें चूड़ियाँ भी आ जाएंगी। अगर आपने ज़्यादा एक्स्ट्रा क्लॉथ रखा है लास्ट में तो इलास्टिक ज़्यादा लंबी लगा दोगे तो ज़्यादा चूड़ी आ जाएगी, ठीक है। तो ये परफेक्ट स्पेशल Chudi pant बन गई। ये बिल्कुल मेरा पर्सनल डिज़ाइन है। सही साइड से इसकी चूड़ियाँ ऐसी लग रही है इलास्टिक से, ठीक है, ऐसी लग रही है इलास्टिक से। तो आपकी Chudi pant रेडी है।
और शेयर करें मेरे वीडियोस अपने फ्रेंड्स के साथ फेसबुक, व्हाट्सएप एटसेट्रा पे। आप मुझे sewing चैट ग्रुप पे ज्वाइन कर सकते हैं और अपनी मेकिंग्स मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। आप मेरा पेज nia imagination Facebook पे लाइक कर सकते हैं। Thank you.